दोस्तों, स्वागत है आपको यूट्यूब चैनल Finyoedge पे। गेल का रिजल्ट आ चुका है। गेल ने अपने q3 result में जो है कुछ खास यहाँ पे धमाका नहीं कर पाया है और डिसअपॉइंट किया है अपने इन्वेस्टर्स को। फिर भी यहाँ पे स्टॉक में एक तेज़ी बन रहा है। तो गेल के शेयर में क्या Target प्राइस होना चाहिए, q3 के रिजल्ट जो आया है उसमें क्यों उतना कुछ खास धमाका नहीं देखने को मिला है, जो कि एक सबसे बड़ा बोल सकते हैं कि बहुत बड़ा पीएसयू है गेल। क्या हुआ है ऐसा गेल में कि रिजल्ट कुछ खास नहीं आया है और अभी यहाँ पे क्या किया जा सकता है गेल के शेयर में, तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है, इंटरेस्टिंग video होने वाला है। video पे पूरा बने रहिए दोस्तों, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए। और आपको क्या लगता है गेल के शेयर को लेके, ज़रूर आप हमें comment करके बताइए। हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए दोस्तों, और video के नीचे हम लोगों ने एक एप्लीकेशन का लिंक देके रखा है, उसको ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। तो दोस्तों यहाँ पे पहले गेल के शेयर का देख लेते हैं, उसके बाद q3 के रिजल्ट को लेकर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही आसान भाषा में देखेंगे, वहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे पॉइंट्स हैं वो जहाँ पे बोल सकते हैं कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं गेल के q3 के रिजल्ट को लेके और इन्वेस्टर्स के लिए भी, वो भी यहाँ पे देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं गेल का शेयर का जो प्राइस है यहाँ पे एक दिन के अंदर 1.9% का रिटर्न दिया है। तो गेल ने इतना मतलब q3 का रिजल्ट जो है कुछ खास नहीं दिया है, फिर भी स्टॉक में तेजी बनता हुआ दिख रहा है। वन वीक के अंदर 4.9% का जो है गिरावट बनाया है गेल ने और वन मंथ के अंदर 0.9% का गिरावट बनता हुआ दिखा है। बात करते हैं दोस्तों इसको जो है गेल को जो है फिलहाल अभी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर कहा जा रहा है एंड अंडर रेडर पे है गेल का शेयर। 70 है ड्यूरेबिलिटी आउट ऑफ 100, 66.7 है valuation out of 100 and momentum जो है 54 है आउट ऑफ 100। तो गेल का शेयर ऐसा क्या है, मतलब ज़्यादातर आपने देखा है कि कोई भी शेयर में कोई भी कंपनी का जब रिजल्ट आता है क्वार्टरली वगैरह, तो रिजल्ट अगर खास नहीं होता है तो शेयर में बहुत ज़्यादा गिरावट बनता है। वही हम लोग को देखने को मिल रहा है कि गेल के शेयर में तेज़ी बन रहा है, q3 का रिजल्ट कुछ खास नहीं आया है। गेल में दोस्तों यहाँ पे छः महीने के अंदर स्टॉक का प्राइस अगर देखते हैं तो सौ रुपये के ऊपर शेयर ये पहुंच गया था। और कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने जो एक video बनाया था गेल को लेके, उसमें Target प्राइस दिया था दोस्तों नाइन्टी नाइन रुपीज़ और एक सौ दो रुपये का। आप देख सकते हैं वो भी हीट हुआ है। तो हम लोग ऐसे ही कोशिश करते हैं आपके साथ अच्छे वाले स्टॉक के बारे में इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाए। एक बार खुद से भी research कर लीजिए जब भी कोई शेयर खरीदते हैं या बेचते हैं। तो देखिए अभी यहाँ पे छः महीने के अंदर स्टॉक में इतना ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिला, उसके बाद अभी जो यहाँ पे एक गिरावट बनता हुआ दिख रहा है। तो दोस्तों अभी यहाँ पे बात करते हैं कि गेल का शेयर जो है इसको अगर हम लोग अभी देखेंगे तो स्टॉक का प्राइस जो यहाँ पे एवरेज ब्रोकर Target प्राइस जो दिया गया है वो है एक सौ दस रुपया बीस पैसे का, 110.20 पैसे का जो है यहाँ पे एवरेज ब्रोकर Target प्राइस दिया गया है गेल के शेयर में।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
मार्केट कैप आप देख सकते हैं गेल का 63,778.50 है। तो एक बहुत ही बढ़िया कंपनी है गेल। इसके पीछे बहुत सारे रीज़न हैं, बहुत सारे अब जो है बोल सकते हैं कि रीज़न है जिसके चलते गेल के शेयर में हमें उतना कुछ खास जो है अभी माफ़ कीजिए q3 के रिजल्ट में उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला है। तो अभी यहाँ पे q3 के रिजल्ट को थोड़ा समझते हैं आसान भाषा में, उसके बाद देखेंगे कि गेल के स्टॉक में क्यों इतना खास रिटर्न जो है आ, जो है रिटर्न आगे चल के देखने को मिल सकता है और क्या वजह है कि गेल का q3 का रिजल्ट उतना खास नहीं आया है। तो दोस्तों यहाँ पे गेल का जो रिजल्ट अभी पोस्ट किया है उसको समझते हैं। तो कंसोलिडेटेड है नाइन मंथ का, आप देख सकते हैं नाइन मंथ का जो रिजल्ट है कंसोलिडेटेड आप देख सकते हैं। Q3 financial year 2023 and Q3 and nine month का जो है फाइनेंशियल ईयर 2023 का। GAIL India Limited reported revenue from operation of rupees one lakh eleven thousand four hundred forty three crore for nine months ended December thirty first December twenty twenty two, up 72% from 64,678 crore in the corresponding period of financial year 2022. अभी का गेल का जो रिजल्ट आया है दिसंबर फाइनेंशियल ईयर 2022 का, उसमें आप देख सकते हैं जो कंसोलिडेट है दोस्तों, ये कंसोलिडेट जो इसने रेवेन्यू दिया है, रेवेन्यू हुआ है वो है one lakh eleven thousand four hundred forty three crore और एक साल पहले इसी क्वार्टर का था sixty four thousand six hundred seventy eight crore. Profit जो है कंसोलिडेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं, जो प्रॉफिट आप बिफोर टैक्स होता है नाइन मंथ का वो हुआ है five thousand nine hundred ninety three crore का और इसके पहले इसी क्वार्टर का एक, एक साल पहले इसी क्वार्टर का जो हुआ था टेन थाउजेंड फोर्टी फोर करोड़ का। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है उसमें गिरावट बनता हुआ यहाँ पे दिखा है। एंड यहाँ पे अगर बात करते हैं दोस्तों जो प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो था वो था अभी जो यहाँ पे आ, देखने को मिल रहा है, माफ़ कीजिए, वो है four thousand six hundred seventy eight crore as compare to rupees seven thousand six hundred eighty one crore. तो profit before tax, profit after tax दोनों में जो है यहाँ पे कम देखने को मिल रहा है गेल के इस q3 रिजल्ट पे। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में देखते हैं आप तो जो रेवेन्यू है ऑपरेशन से वो हुआ है thirty five thousand three hundred eighty crore in Q three financial twenty twenty three. एक साल पहले इसी क्वार्टर का हुआ था thirty eight thousand four hundred ninety one crore. तो दोस्तों यहाँ पे भी जो है ऑपरेशन से जो रेवेन्यू आता है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, उसमें भी आप देख सकते हैं डाउन बनता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि कम हुआ है। अभी बात करते हैं जो सेल्स है, गेल का जो सेल्स है, सेल्स से ही बिजनेस होता है कोई भी कंपनी का, तो सेल्स से ही कोई भी कंपनी का बिजनेस होता है। अभी गेल का जो है आप देख सकते हैं कि सेल्स जो है, एल एच सी सेल्स जो है वो 248 टी एम टी हुआ है, जो कि इसके पहले साल का एक, अ, देखेंगे तो हम लोग, अ, 240 एंड, अ, जो इसके पहले साल का था वो था 231 T M T। And polymeter sales जो है वो हुआ है 65 टी एम टी, उसके पहले जो हुआ था वो हुआ था 108 टी एम टी। तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में आप देख सकते हैं, माफ़ कीजिए, ईयर ऑन ईयर बेसिस में आप देख सकते हैं रेवेन्यू जो है ऑपरेशन से अभी देखा है हम लोगों ने thirty five thousand nine hundred forty crore हुआ है। इसके पहले साल था इसी क्वार्टर का thirty eight thousand seven hundred ninety, twenty nine crore. And यहाँ पे पीबीटी जो है देखते हैं तो Q three financial twenty twenty three में सिक्स हंड्रेड सिक्सटी टू करोड़ का हुआ है और इसके पहले साल इसी क्वार्टर का था, one thousand six hundred seventy five crore का। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो होता है 414 करोड़ हुआ है और इसके पहले साल इसी क्वार्टर का हुआ था 1315 करोड़। तो ओवरऑल दोस्तों, ओवरऑल गेल का रिजल्ट डिसअपॉइंट किया है अपने इन्वेस्टर्स को। तो अभी गेल में जो चल रहा है उसमें क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों हम लोग देखा है कि अगर देखेंगे अभी गेल में जो है एक ज़बरदस्त, अ, जो है बोल सकते हैं कि तेज़ी बनता हुआ दिख रहा है। और अगर आप देखते तो जो, अ, ब्रोकरेज फर्म है वो लोग कह रहे हैं कि अभी भी गेल में उतना है कि गेल आगे चल के एक रिटर्न दे सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं शेर खान जो है कह रहा है कि गेल के शेयर में होल्ड करके चलिए, तो गेल के शेयर में होल्ड करके न-, चलने के लिए यहाँ पे शेर खान की ओर से कह रहा है। अभी बात करते हैं कि दोस्तों गेल का शेयर का जो, माफ, माफ कीजिए, गेल का जो क्यू थ्री का रिजल्ट है वो इतना खास क्यों नहीं देखने को मिला है, क्योंकि एक बहुत बड़ा पी एस यू है और यहाँ पे एक अच्छा रिजल्ट देखना था क्यू थ्री में। तो यहाँ पे ऐसा क्या हुआ कि गेल के क्यू थ्री का रिजल्ट खास नहीं आया, तो उसको थोड़ा समझते हैं। तो दोस्तों गेल का जो क्यू थ्री का रिजल्ट आया है उसमें क्यों इतना खास रिजल्ट देखने को नहीं मिला है, इसमें बताया जा रहा है कि सप्लाई इशू है। सप्लाई इश्यूज के चलते गेल का क्यू थ्री का रिजल्ट कुछ खास देखने को नहीं मिला है। Gazprom marketing and trading Singapore, now a subsidiary of Gazprom Germania, stopped delivering LNG to GAIL under a long-term contract in late May. तो यहाँ पे समझिए बात को, जहाँ पे एक जो गज जो यहाँ पे गजप्रम कंपनी करके, मार्केटिंग कंपनी करके हैं, वो पहले गेल को एलएनजी देता था, डिलीवर करता था। और यहाँ पे जो बताया जा रहा है कि अभी जो है गजप्रम एलएनजी जो है गेल को डिलीवर करना बंद कर दिया है।
Why, Dada? Why?
This is business.
Back in twelve, 2012, Gazprom formed subsidiary Gazprom Marketing and Trading Singapore has signed a 20-year contract to supply GAIL with 2.85 million tons of LNG a year. Supply under the deal had started in 2018 and full volume was expected to be reached in 2023. तो 2012 के आसपास एक कॉन्ट्रैक्ट किया गया था 20 साल के लिए, जहाँ पे जो ये कंपनी है Gazprom marketing and trading Singapore, वो 20 साल तक गेल को हर साल 2.8, 2.85 मिलियन टन्स का जो एलएनजी प्रोवाइड करेगा। और फिलहाल वो सप्लाई अभी बंद कर दिया, तो सप्लाई बंद हुआ है तो गेल का उसमें बिजनेस में घाटा देखने को मिला है। ब्रोकर्स जो है, ब्रोकर्स जो है share market के, उन लोग फिर भी बोलते हैं कि अभी भी जो है डिसअपॉइंट होने का कोई बात नहीं है। ये इसका अगर शेयर हम लोग देखते हैं दोस्तों, अभी भी गेल का शेयर बहुत जल्दी आराम से यहाँ पे 99.50 के आसपास देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों वीडियो को यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। आपको क्या लगता है गेल के शेयर को लेकर, ज़रूर आप हमें कमेंट करके बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे वीडियोस को लाइक एंड शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।